फिर से आप लोग का स्वागत करता हूँ Allen Guide चैनल में। आज मैं आपको क्लास नाइन का वेस्ट बंगाल बोर्ड का चैप्टर फोर यानी कि CO-ORDINATE GEOMETRY, जिसको हिंदी में निर्देशांक ज्यामिति भी बोलते हैं, आ, मैं उसको बताने वाला हूँ। पिछले वीडियो में आपने देखा था कि हमने छः नंबर क्वेश्चन तक का सॉल्व किया हुआ था, तो आज मैं आपको सात नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करूँगा। तो चलिए सात नंबर क्वेश्चन में देख लेते हैं। उससे पहले मैं ये बोलना चाहूँगा कि अगर आपको डायरेक्टली किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके डायरेक्टली टाइम स्टैम्प में जाके क्वेश्चन नंबर के साथ हमारा टाइम स्टैम्प दिया हुआ है, वहाँ पे आप क्लिक करके डायरेक्टली हमारे उस नम, क्वेश्चन नंबर में चले जाएंगे। तो चलिए हम सात नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं क्या दिया है सात नंबर क्वेश्चन में। सात नंबर क्वेश्चन में दिया है गणना करके दिखाएं कि two comma one, zero comma zero और माइनस वन कॉमा टू जो है, minus two, one comma two और minus sorry one comma three बिंदु एक वर्ग के चार शीर्ष बिंदु हैं। अब आपको ये जानना जरूरी है कि अब वर्ग के लिए हमें कौन-कौन सी भुजाएं के बारे में पता होगा। अगर जो पहले आपने पढ़ा है, लेकिन मैं फिर से आप लोग को इसमें बता दूंगा। अगर हमें आ, कोई भी चतुर चतुर्भुज है, यानी कि कोई भी चतुर्भुज है हमारे पास, तो उसका वर्ग है कि नहीं जानने के लिए हमें क्या जानना होगा। उसकी सबसे पहले तो ये रीज़न होगा कि जो उसकी सारी आ, सारा जो भुजा है, सारी भुजाएं जो है वो एक बराबर होंगी, यानी कि ये भुजा इसके बराबर, ये भुजा इसके बराबर, ये भुजा इसके बराबर, यानी कि चारों भुजाएं एक दूसरे के बराबर होंगी। लेकिन यही सिर्फ एक पॉइंट नहीं हुआ जिससे आप इसको साबित कर सकते हैं कि ये वर्ग है। इसके लिए आपको और एक चीज़ क्या करना होगा, जो इसके विकर्ण है यानी कि जो इसके डायगनल्स हैं, डायगनल्स भी एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो अगर डायगनल्स भी इन दोनों के बराबर होंगे और इनके चारों भुजाएं बराबर होंगी तब जाके ये एक वर्ग है, यही हम साबित कर पाएंगे। तो चलिए यही हमें अब आपको पता चल गया कि हमें वर्ग पाने के लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले अब हम अंग्रेजी वाला भी क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे सेवन नंबर क्वेश्चन में दिया, let us show by calculation that the point two comma one, zero comma zero, minus one comma two and one comma three are the angular point of a square. ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, चलिए हमें पता ही है कि क्या क्या निकालना है, तो चलिए हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, लेट, सबसे पहला पॉइंट को ए ले लेते हैं, ए ले लेंगे तो यहाँ पे हमारे देखिए two comma two comma one हो गया। बी ले लेते हैं तो बी में क्या हो गया, जीरो कॉमा जीरो दिया है। सी ले लेते हैं, सी में क्या है, माइनस वन कॉमा टू और डी पॉइंट क्या है, वन कॉमा थ्री है। अब यहाँ पे देखिए हमें किस किस पॉइंट की ज़रूरत है, तो सबसे पहले हम सबका डिस्टेंस निकालेंगे। हमारी चार भुजाएं होंगी, तो हमारा देख लीजिए हम चार भुजाएं यहाँ पे मैं इसको ड्रॉ भी कर लेता हूँ।
ये हमारी चार भुजाएं हैं। तो मान लीजिए ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये डी हो गया, और ये हमारे विकर्ण हो गए, यानी कि जिसको डायगोनल्स भी बोलते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले क्या निकालेंगे, हम ए बी निकाल लेते हैं। तो चलिए हम ए बी निकालते हैं। तो यहाँ पे हम ए बी बार का स्क्वायर निकालेंगे, सबका स्क्वायर ही निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए ए बी का निकालेंगे तो यहाँ पे हमारा एक्स वन और एक्स टू हो गया। तो यहाँ पे देखिए जीरो माइनस टू का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस वन का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे हो गया टू टू जा फोर, यहाँ वन वन जा वन, यानी कि यहाँ पे हमारा पाँच यूनिट निकल गया। अगर हम ए बी रूट में ही रखते हैं, चलिए हम डायरेक्टली इसको हम डिस्टेंस निकालते हैं तो ये हमारा रूट में ही रहेगा, रूट में ही रखते हैं तो ये हमारा अंडर रूट फाइव ये हो गया। नेक्स्ट निकालते हैं हमारा, देखिए नेक्स्ट क्या निकालेंगे, हम ए बी निकाल लिया। अब हम क्या करते हैं, बी सी निकालते हैं। तो यहाँ पे बी सी, बी सी बार क्या निकालेंगे, देखिए अंडर रूट फार्मूला जो होता है X two minus X one, यानी कि एक्स टू यानी कि यहाँ पे क्या दिया है बी सी ए में minus one minus minus one minus zero, minus one minus zero का स्क्वायर प्लस यहाँ पे होगा टू माइनस जीरो का स्क्वायर। तो इसका क्या लिखेंगे, देखिए वन का वन स्क्वायर वन ही होगा और टू का स्क्वायर यानी कि प्लस फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा पाँच हो गया अंडर रूट फाइव, ठीक है। अब क्या निकालते हैं, चलिए बी सी निकल गया, अब सी डी निकालते हैं। तो यहाँ पे सी डी निकाल लेते हैं। सी डी निकालेंगे तो देखिए हमारा क्या हो जाएगा, वन माइनस अंडर रूट के अंदर one minus one minus minus plus हो जाएगा का square, one minus one minus one plus का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाला प्लस थ्री माइनस टू का स्क्वायर, तो यहाँ पे देखिए हमारा क्या हो गया, वन वन टू का स्क्वायर यानी कि फोर अंडर रूट में, यहाँ पे थ्री माइनस टू यानी कि वन, वन का स्क्वायर यानी कि वन, तो यहाँ पे हमारा अंडर रूट फाइव हो गया, ठीक है। अब क्या ये निकल गया, अब हम ए डी निकाल लेते हैं। तो हमारा पे ए डी क्या हो जाएगा, देखिए ए डी या डी ए कुछ भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ए डी या डी ए कुछ भी निकालना है तो ए डी निकालते हैं। तो यहाँ पे देखिए वन माइनस टू का स्क्वायर प्लस थ्री माइनस वन का स्क्वायर का अंडर रूट। तो यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, देखिए वन का स्क्वायर यानी कि वन, यहाँ पे देखिए थ्री माइनस वन यानी कि टू का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे टू टू जा फोर हो जाता है, फोर का अंडर रूट। तो यहाँ पे हमारा अंडर, अंडर रूट फाइव आ गया। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि जो चतुर्भुज के चारों भुजाएं हैं एक दूसरे के बराबर है। ये तो हमारा एक प्रूफ हो गया कि हाँ ये वर्ग हो सकता है, ठीक है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि वर्ग क्यों नहीं इसमें, क्योंकि हमारा रोम्बस जो होता है उसकी भी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, लेकिन उसके जो विकर्ण हैं वो कभी भी एक दूसरे के बराबर नहीं होते हैं। इसलिए हमें विकर्ण के भी जानने की ज़रूरत है, तब जाके हम इसको वर्ग साबित कर सकते हैं। तो अब विकर्ण के लिए हम क्या करेंगे, अब देखिए हमें क्या करना है, ए और सी का भी मान निकाल लेते हैं। यहाँ पे ए सी और बी डी का भी मान निकालेंगे, तो हमारा यहाँ पे ए सी निकाल लेते हैं। चलिए ए और सी निकाल लेते हैं। ए सी, ए सी निकालेंगे तो यहाँ पे देखिए माइनस वन, माइनस वन और माइनस टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू माइनस वन का स्क्वायर अंडर रूट। अब यहाँ पे देखिए माइनस माइनस तीन तिहाई नौ प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा वन का स्क्वायर यानी कि वन अंडर रूट, यहाँ पे तो टेन अंडर रूट टेन हो गया, ठीक है,
हमके बड़े हैं ना, भले हम ब्राह्मण कुल में पैदा हुए तो का करें।
ए सी हो गया। उसके बाद आप देखिए नेक्स्ट हम क्या करते हैं, ये हमारा ए सी निकाल लिया, हमने ए सी निकाल लिया। अब हम क्या करते हैं बी डी भी निकाल लेते हैं, B D, B D point निकालेंगे, बी डी बार, तो इसका हमारा अंडर रूट क्या हो जाएगा बी और डी, बी और डी, बी डी निकालेंगे तो हमारा देखिए वन माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस थ्री माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, यानी कि हमारा क्या हो गया वन का स्क्वायर यानी कि वन, तीन तिहाई नौ यानी कि नौ, यहाँ पे अंडर रूट टेन। अब आप अब क्या देख सकते हैं, ये जो दोनों विकर्ण है या कि यानी कि दोनों डायगोनल्स हैं, वो दो वो भी एक दूसरे के बराबर हो जा रहे हैं। तब हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, देखिए हम इधर साइड में लिखते हैं, साइड में लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम देख रहे हैं क्या, क्या देख रहे हैं कि triangle A B C D, sorry triangle नहीं, यहाँ पे हमारा ए बी सी डी चतुर्भुज की चारों भुजाएँ जो है, चारों भुजाएँ जो है वो एक दूसरे के बराबर है एवं विकर्ण जो है ए सी और बी डी वो एक दूसरे के बराबर है, अतः दिया गया जो बिंदु है वो हमारा वर्ग होगा। ये हमें लिखना है, हिंदी वालों के लिए मैं बता दिया। हिंदी वाले क्या लिखिएगा, चूँकि ए बी सी डी चतुर्भुज की चारों भुजाएँ बराबर हैं एवं विकर्ण विकर्ण ए बी सॉरी ए सी और बी डी, ए सी और बी डी बराबर हैं, अतः दिए हुए बिंदु वर्ग क्षेत्र के चार शीर्ष बिंदु हैं। अंग्रेजी वाले क्या लिख लीजिएगा आप लोग कि हमारा जो पॉइंट दिया है, क्या दिया है यहाँ पे A B equal to B C equal to C D equal to A D दिया हुआ है, तथा हमारा A C equal to B D दिया है, जो कि विकर्ण लिख लेंगे, यहाँ पे हम डायगोनल्स लिखेंगे, diagonal A C is equal to diagonal B D, ठीक है। This shows the that the four point A B C D and D that is the given point are the vertices of a square, ठीक है। अंग्रेजी वाले ये लिख लीजिएगा। ये हमारा सात नंबर क्वेश्चन समाप्त हुआ। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलेंगे। आठ नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है वो भी चेक कर लेते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन में दिया है let us calculate and see that for what value of seven The distance of the two point two comma y and ten comma minus ten will be ten. तो सेवन नहीं है वो वाई है। यहाँ पे बोल रहा है कि वाई के किस मान के लिए, बताएँ कि वाई के किस मान के लिए टू कॉमा वाई, जो कि हमारा चलिए लिख लेते हैं यहाँ पे, ए ही ले लेते हैं इसको भी, two comma y and let, और दूसरा पॉइंट जो क्या है टेन कॉमा माइनस नाइन जो है, वाई का जो कौन सा मान होगा कि वाई के किस मान के लिए टू कॉमा वाई और दस कॉमा दस बिंदुओं के बीच की दूरी दस इकाई होगी। तो यानी कि ये पॉइंट, ये पॉइंट जो है, दो पॉइंट दिए हुए हैं यहाँ पे, कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं, एक कोऑर्डिनेट्स और ये दो कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं, दोनों मान लीजिए ये ए है ये बी है। तो अब ये क्या बोल रहा है कि इसमें एक मिसिंग है, यानी कि वाई जो पॉइंट है वो हमारा मिसिंग है, बी का पॉइंट दिया हुआ है। तो अब ये बोल रहा है कि अब इन दोनों में, इन दोनों में दूरी जो है दस, दस यूनिट दिया हुआ है, तो ये y का कौन सा मान होगा जिससे इसका दूरी दस होगा। तो हम क्या कर सकते हैं, देखिए डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है हमारा जानते हैं, तो यहाँ पे ऑलरेडी डिस्टेंस निकाला हुआ है, दिया हुआ है, तो हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला पता है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ए बी बार का, A B bar is equal to under root क्या हो जाएगा, टेन माइनस टू का square plus minus nine minus y का स्क्वायर। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। तो अब यहाँ पे क्या देख रहे हैं हम लोग, ए बी इक्वल टू क्या दिया है, टेन यूनिट्स दिए हुए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, रूट को हटा सकते थे यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो अभी रूट लिख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे, अ, ten minus two equal to eight हो जाएगा, तो एट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम एट लिख लेते हैं, एट का स्क्वायर यानी कि एट एट चौंसठ सिक्सटी फोर लिख लेते हैं, प्लस यहाँ पे माइनस नाइन माइनस वाई हो जाएगा, minus nine minus minus y यानी कि हम इसको फॉर्मूला में तोड़ सकते हैं। कौन से फॉर्मूला में तोड़ेंगे बताइए, हम इसको क्या करते हैं, सबसे पहले क्या कर लेंगे, माइनस वाई है, माइनस वाई और माइनस प्लस दोनों वाई इसको उतार लेते हैं, माइनस नाइन माइनस वाई का स्क्वायर। अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर ही स्क्वायर कर देते हैं। दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो देखिए और, और क्या हो जाएगा, इसी साइड में लिखते हैं, तो यहाँ स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हंड्रेड, और इसका क्या हो जाएगा, इसका रूट हट जाएगा, तो यहाँ पे प्लस माइनस नाइन वाई का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हम लिख देंगे कोष्ठ में squaring both side, both side.
ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए माइनस नाइन वाई को इधर ही छोड़ देते हैं, सिक्सटी फोर को उस साइड भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस नाइन माइनस वाई का whole square is equal to यहाँ पे हंड्रेड माइनस सिक्सटी फोर हो जाएगा। हंड्रेड माइनस सिक्सटी फोर कितना हो जाता है, तो दस में से छः गया, दस में से चार गया छः, और नौ में से छः गया तीन, यानी कि थर्टी सिक्स हो गया। अब हम देखिए यहाँ पे ओ आर और ये भी ओ आर और आ, ये भी इसलिए, और यहाँ पे देखिए स्क्वायर है तो हम इस क्या करेंगे, अब इसको उधर भेज देंगे तो ये रूट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा minus nine minus y is equal to क्या हो जाएगा, छत्तीस का रूट, तो छत्तीस का रूट यानी कि प्लस माइनस सिक्स हो जाएगा। ओके, तो प्लस माइनस सिक्स। तब हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक बार हम क्या करेंगे पॉजिटिव लेंगे, एक बार नेगेटिव ले लेंगे। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक बार पॉजिटिव ले लेते हैं। तो चलिए एक बार माइनस, हम एक बार माइनस नाइन यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे टेकिंग, टेकिंग पॉजिटिव, सबसे पहले पॉजिटिव लेके बनाते हैं। तो क्या करेंगे, देखिए minus nine minus y equal to plus six ले लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए वाई को इधर भेजते हैं तो सिक्स को इधर भेजेंगे, तो यहाँ पे वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस नाइन माइनस सिक्स यानी कि नौ छः माइनस पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए टेकिंग नेगेटिव लेते हैं, जब टेकिंग नेगेटिव नेगेटिव तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus nine minus y equal to minus six. अब क्या होगा, हम क्या करेंगे, वाई को फिर इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस नाइन प्लस सिक्स यानी कि यहाँ पे हो जाएगा माइनस थ्री। तब हमारा क्या हो गया, वाई का वैल्यू जो है क्या हो गया, minus three comma minus fifteen हो गया। ठीक है, यही हमारा उत्तर हो गया। क्लियर है आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन में दिया, देखिए एक्स अक्ष पर एक शेष बिंदु बताएँ जिसके दूरी तीन कॉमा पाँच, एक कॉमा तीन और के एक समान है। एक्स के अक्ष पर, यानी कि ये बोल रहा है कि ये हमारा वाई अक्ष है, ये हमारा एक्स अक्ष है, अक्ष यानी कि वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस। ये बोल रहा है कि इस पे, इस एक्स एक्सिस पे एक कोई पॉइंट है, हमारा कोई भी पॉइंट हो कहीं भी हो उससे कोई मायने नहीं रखता, जिसमें ये दो पॉइंट दिए हुए हैं, एक पॉइंट है एक कॉमा तीन और एक है तीन कॉमा पाँच। ठीक है, ये जो दो पॉइंट दिए हुए हैं बोल रहा है कि कोई भी पॉइंट कहीं भी हो ये दोनों एक दूरी पे स्थित है। तो ये अगर मान लीजिए कि हमारा एक्स एक्सिस पे तो अगर स्थित है तो ये हमारा देख लीजिए एक्स का कुछ ना कुछ मान होगा। तो हम यहाँ क्या करेंगे कि जो एक्स अक्ष पे जो बिंदु है उसको हम एक्स मान लेंगे। तो ये वाई का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पे कोई भी अगर एक्स एक्सिस पे कोई भी एक्स का पॉइंट होता है तो उसका वाई का मान ऑलवेज जीरो होगा। क्यों? क्योंकि ये वाई जब भी हम ऊपर की ओर जाएंगे या फिर नीचे की ओर जाएंगे तब जाके वाई का मान बढ़ता है। तो जब हमारे एक्स एक्सिस पर रहेगा तो वाई का मान ऑलवेज जीरो ही रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स कॉमा जीरो ले लेंगे। तो इसको कैसे लिखने हैं, लिखना है देखिए सबसे पहले let the point on X axis be x comma zero, ठीक है, ये लिख लेंगे और ऐड कर देते हैं which is equidistant from the two point, क्या क्या दिया है, टू पॉइंट थ्री कॉमा फोर और वन कॉमा थ्री, ठीक है। अब जो क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री कॉमा फोर नहीं थ्री कॉमा फाइव है, ठीक है। अब जो क्वेश्चन में जो दिया था आपको तो समझ में आ गया है करना क्या है हमको। तो जब इक्वी डिस्टेंस है, दोनों का डिस्टेंस बराबर है, तब हम क्या कर सकते हैं, जो इसका इसका डिस्टेंस निकलेगा और इसका इसका डिस्टेंस निकलेगा वो दोनों के बराबर होगा। तो हम क्या करेंगे, पहले इन दोनों का डिस्टेंस निकालेंगे, बराबर कर देंगे इन दोनों का डिस्टेंस का, तो हमारा एक्स का मान निकल जाएगा, तो हमें पता चल जाएगा कि किस बिंदु पे स्थित है। तो यहाँ पे चलिए हम वही करते हैं, सबसे पहले इन दोनों का निकालेंगे फिर इसका इसका निकालेंगे, ठीक है। तो हम चलिए पहले इन दोनों का निकालते हैं। तो हमारा देखिए, इसलिए क्या करेंगे, एक्स, एक्स लिख लीजिए, चाहे इसको पहला ले लीजिए या फिर इसको ले लीजिए। तो चलिए हम पहले इसी को ले लेते हैं, एक्स, एक्स वन इज वो एक्स वन वाई वन इसको मानते हैं, एक्स टू वाई टू इसको मान लेते हैं। तो हमारा x two minus x one यानी कि माइनस थ्री का square plus, uh, y two minus y one यानी कि जीरो माइनस फाइव का square is equal to zero minus five, five ही होगा इसलिए मैंने फाइव ही लिख दिया था, जीरो माइनस फाइव का स्क्वायर। इसको अंडर रूट लेंगे, अभी नहीं लिए हैं क्यों मैं बताता हूँ आपको। फिर अब देखिए ये हमारा एक्स टू है, ये हमारा एक्स वन है, तो ये हमारा एक्स वन एक्स टू है, तो एक्स टू क्या हो जाएगा फिर एक्स, एक्स माइनस वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो जाएगा थ्री माइनस, थ्री नहीं होगा, जीरो माइनस थ्री का स्क्वायर। अब देखिए हम अंडर रूट इसलिए हटा दिए हैं क्योंकि दोनों तरफ हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे तो हमारा दोनों तरफ का जो, आ, रूट हट जाएगा, या फिर हम दोनों तरफ अगर रूट है तो अगर दोनों तरफ है तो हम वो हट, हटा देते हैं, ऐसे भी हटा सकते हैं उसको। लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं, रूट ले लेते हैं, ठीक है, रूट ले लेते हैं, उसके बाद और एक स्टेप बढ़ा लेंगे ओ आर, और यहाँ पे क्या लिखेंगे देखिए एक्स माइनस, क्योंकि हमें फॉर्मूला तो यही पता है ना, तो आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो इसलिए हम यही लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, जीरो माइनस फाइव का square is equal to x minus one का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस थ्री का स्क्वायर। अब हम इसको जीरो को हटा देते हैं और फाइव का स्क्वायर इसको माइनस थ्री का स्क्वायर कर लेते हैं। अब इसको क्या लिख देंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, ठीक है, हिंदी वालों के लिए मैंने नहीं बताया था, यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा, ऊपर में जो हमने लिखा है लेट करके, वहाँ पे आप लोग लिखिएगा माना एक्स अक्ष पर अभिष्ट, अभिष्ट एक्स कॉमा जीरो बिंदु है, ठीक है, और लिखिएगा कि जिसकी दूरी तीन कॉमा पाँच और एक कॉमा तीन बिंदुओं के एक समान है, ठीक है, लिख लीजिएगा। उसके बाद देखिए हम इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, देखिए ओ आर और, तो इसका हम फॉर्मूला जानते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, तो हमारा A square minus two into A यानी कि ए यानी कि एक्स, बी यानी कि थ्री प्लस तीन तिहाई नौ, यहाँ पे हो जाएगा प्लस, यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए हमारा सेम वही फार्मूला ए माइनस बी का स्क्वायर का फार्मूला लगाना है, तो यहाँ पे x square minus two into A, A यानी कि x into one plus one का स्क्वायर यानी कि वन, और यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस में नाइन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जितने भी एक्स वाले हैं सबको इधर लेके आएंगे, तो यहाँ पे हमारा एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस यहाँ पे सिक्स एक्स हो जाएगा, यहाँ पे देखिए माइनस एक्स स्क्वायर और यहाँ पे प्लस में टू एक्स हो जाएगा। अब बाकी हम लोग डिजिट को इधर लेके चले जाते हैं, तो यहाँ पे देखिए हमारा यहाँ पे क्या है, टेन है, प्लस में टेन है, उसके बाद देखिए यहाँ पे माइनस में ट्वेंटी फाइव और माइनस में नाइन है, ठीक है। अब हम इसको क्या कर लेते हैं, इसको जोड़ लेते हैं। सबसे पहले इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, देखिए पच्चीस में से नौ जुड़ा तो कितना बचा, कितना आया चौंतीस, चौंतीस में से दस गया तो यहाँ पे हमारा चौबीस आ गया। अब इसको देखते हैं, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ पे देखिए माइनस में छः एक्स है, यहाँ पे दो एक्स है, छः एक्स और दो एक्स कितना हो जाएगा आपका, माइनस चार एक्स हो जाएगा, माइनस फोर एक्स, और ये भी देखिए यहाँ पे माइनस में था तो ये भी माइनस में ही होगा, इसलिए ओ आर और four x is four x minus four x equal to minus twenty four, इसलिए एक्स is equal to क्या हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हुआ तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर बाई फोर यानी कि छः बार में चार छः चौबीस, छः बार में जाएगा, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, एक्स कॉमा जीरो था तो हम क्या होगा, जो हमारा एक्स, एक्स अक्ष पर भी अभिष्ट बिंदु क्या था यहाँ पे लिख लेंगे, the point on x axis B, the point on x axis is six comma zero, तो यहाँ पे हम लोग सिक्स कॉमा जीरो आंसर हो जाएगा। हिंदी वाले क्या लिख लीजिएगा कि अतः एक्स अक्ष पर अभिष्ट बिंदु बराबर छः कॉमा जीरो है, ठीक है, क्लियर है। दस नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दस नंबर में क्या दिया देख लेते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं कि किस पोर्शन में आपको समझ में नहीं आया है, हम उस पोर्शन को अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे। और इसका भी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से जुड़िए, वहाँ पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ओ यानी कि zero comma zero, A four comma three है और बी एट कॉमा सिक्स, तीन बिंदु समरेखीय है कि नहीं गणना करके संकेत गणना करके बताएं, ठीक है।
तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा, दस नंबर क्वेश्चन है ये कि संरेखीय होने के लिए अगर हमारे पास तीन बिंदु दिया हुआ है तो तीन बिंदु तो कहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर तीन बिंदु कहीं भी होगा तो एक बिंदु अगर ऐसे रहता है तो ये ट्रायंगल बनाएगा। अब संरेख संरेखीय यानी कि स्ट्रेट लाइन में है कि नहीं वो पता करने के लिए तब ये तीनों लाइन एक में आना चाहिए। तो हमारा क्या होगा, मान लीजिए कि एक पॉइंट यहाँ पे होगा, दूसरा यहाँ होगा और तीसरा यहाँ पे होगा, यानी कि जो एक पॉइंट का जो ये डिस्टेंस है, ये वाला ये डिस्टेंस है, दूसरा पॉइंट ये डिस्टेंस है, और तीस ये क्या होगा, ये भी एक पॉइंट होगा। तो यहाँ पे देखिए कि ये पॉइंट का डिस्टेंस प्लस ये पॉइंट का डिस्टेंस क्या होगा, इस पॉइंट के डिस्टेंस के बराबर होगा। तब हम इसको कह, कह सकते हैं कि ये एक संरेखीय है। तो हम वही काम करेंगे कि यहाँ पे हम तीन पॉइंट का डिस्टेंस पहले निकालेंगे, उसके बाद हम चेक करेंगे कि वह एक सीध में है कि नहीं। कैसे, दो पॉइंट दो बिंदुओं का जो लेंथ आएगा उसका बराबर देख लेंगे, जो छोटे छोटे बिंदुएं हैं वो बड़े वाले बिंदु के बराबर हो रहा है कि नहीं जोड़ने पर, वो हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले जो दिया लिख लेते हैं, वो क्या दिया है, वो is equal to zero comma zero है, ए is equal to क्या दिया है four comma three and B is equal to eight comma six दिया हुआ है। ओके, अब यहाँ पे आप देखिए कि हमारा क्या दिया है। अब हम इसका डिस्टेंस निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग ओ ए का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। हमें डिस्टेंस का फॉर्मूला पता है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, O A bar is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट हमारा X two minus X one यानी कि फोर माइनस ज़ीरो का square plus three minus zero का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ चार चौके सोलह प्लस तीन तिहाई नौ, ठीक है, अंडर रूट यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा, अंडर रूट पच्चीस, इसको पाँच, फाइव यूनिट। अब उसके बाद देखिए हम क्या करते हैं, ए और बी का निकाल लेते हैं, ए बी बार का निकालते हैं। तो ए बी बार का निकालेंगे तो देखिए क्या होगा, यहाँ पे एट माइनस फोर का square plus six minus three का स्क्वायर का अंडर रूट। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, चार का स्क्वायर यानी कि सोलह और तीन का स्क्वायर यानी कि नौ, यहाँ पे भी हमारा क्या हो गया, पच्चीस हो गया, तो ये भी पाँच हो गया। अब देखिए दूसरा निकाल लेते हैं, क्या निकालना है हमें, ओ बी निकालना है, तो ओ बी भी निकाल लेते हैं। ओ बी बार क्या आएगा, ओ बी बार निकालेंगे तो यहाँ पे देखिए आठ माइनस जीरो का square plus six minus zero का स्क्वायर।
अब यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, देखिए अट्ठे अट्ठे चौंसठ सिक्सटी फोर प्लस यहाँ पे हो जाएगा आपका छः छः छत्तीस थर्टी सिक्स। अब हम इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, छः चार दस का जीरो हासिल एक, छः चार दस एक सौ आ गया। अब आप देखिए इसका अंडर रूट है तो एक सौ का अंडर रूट कितना हो गया हमारा, दस हो गया, ठीक है। तब आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, जो हमारा ओ बी है, ओ और बी जो है वो equal to O A plus A B, ठीक है। कैसे, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमारा जो मान है वो दस है, तो देखिए O, O B, O B is equal to क्या है, टेन, ये हमारा पाँच है, पाँच प्लस पाँच इज इक्वल टू टेन हो रहा है, तो ये क्या हो गया हमारा, यह एक रेखा, एक रेखा में होगा, इससे यही प्रूफ हमारा हो जाता है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, अर्थात, अर्थात देखेंगे क्या यहाँ पे, अ, ओ कॉमा ए और बी बिंदु एक समरेखीय है, नॉर्मल लिख लेंगे आप लोग। वही अंग्रेजी वाले आप लोग क्या लिखिएगा, अंग्रेजी वाले लिखिएगा सो द पॉइंट ओ कोष्ठ के अंदर zero comma zero comma A कोष्ठ के अंदर four comma three and B eight comma six are collinear, ठीक है, कोलिनियर हो जाएगा, ये हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया, चलिए चलते हैं। Let us show that the three point क्या क्या दिया है, two comma two minus two comma two and minus two under root three comma two root three are vertices of an equilateral triangle, यानी कि समबाहु कहते हैं, ठीक है, समबाहु कहते हैं इक्विलेटरल को। तो समबाहु का मतलब क्या होता है, जिस ट्रायंगल का तीनों भुजा बराबर हो, यानी कि ये भुजा इसके बराबर, ये भुजा इसके बराबर हो, तो ये तीनों भुजा जब बराबर होंगे, यानी कि सीधी बात ये बताऊं आपको कि अगर मान लीजिए ये हमारा ए बिंदु है, ये हमारा बी है और ये हमारा सी बिंदु है, तो यहाँ पे A B is equal to A C is equal to B C हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक समबाहु त्रिभुज यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा। तो ये हम आपको बता दें कि किस रीज़न से आप इसको पकड़ सकते हैं।
तो यहाँ पे आप सबसे पहले डिस्टेंस निकालेंगे, क्या क्या निकालना है हमें, ए बी निकाल लेते हैं। तो चलिए ए बी बार निकालते हैं, ए बी बार। तो यहाँ पे क्या होगा, ए बी बार में हमें फार्मूला पता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए माइनस टू माइनस टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे भी माइनस टू माइनस टू का स्क्वायर इज इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा अंडर रूट, देखिए चार का स्क्वायर यानी कि सोलह, यहाँ पे भी चार का स्क्वायर यानी कि सोलह, तो यहाँ पे क्या हो गया सोलह दूनी बत्तीस यानी कि thirty two under root thirty two, ठीक है। करेंगे हमने ए बी निकाल लिया, बी सी निकाल लेते हैं। तो बी सी, बी सी बार का क्या होगा, डिस्टेंस का फॉर्मूला आप सबको पता है क्या होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे देखिए, minus two minus two minus two, या फिर बी सी निकाल रहे हैं ना तो इसको ले लेते हैं हम two under root three minus minus plus two, ठीक है। फिर देखिए प्लस में और क्या हो जाएगा, two under root three minus minus plus two, okay. अब आप देखिए इसका स्क्वायर है, हम इसको कैसे तोड़ेंगे देखिए, आप इसको क्या करिएगा यहाँ पे स्क्वायर के फार्मूला में तोड़ दीजिए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला में यहाँ लिख लेते हैं इसको, आपको समझ में आ गया, इसको मिटा लेते हैं। तो इसका हम स्क्वायर का फार्मूला में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे देखिए कैसे आता है। तो यहाँ पे हो जाएगा देखिए A square A plus B का होल स्क्वायर का फार्मूला, तो यहाँ पे ए, यहाँ पे या फिर इसको हम घुमा लेंगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला हो जाएगा। तो यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला होगा। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, ये इस ये हमारा ऐसे लिखा हुआ है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, two minus two under root three लिख सकते हैं, ऑब्वियसली लिख सकते हैं क्योंकि इधर में था तो हम सब सुविधा के लिए कि आपको फार्मूला लिखने में परेशानी ना हो। तो यहाँ पे हम फोर टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पे माइनस में two into two into two, दो into into A B, A B यानी कि four two into A into B, ठीक है, प्लस बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा यहाँ पे four under root three, under root three हट जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, तो थ्री चार तिहाई क्या हो जाएगा बारह हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्या हो जाएगा देखिए प्लस, ये बीच वाला प्लस, उसके बाद इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा दो का स्क्वायर कितना होगा, दो दूनी का चार और चार तीन अंडर रूट का स्क्वायर क्या हो जाएगा अंडर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, तो चार तिहाई बारह, यहाँ पे बारह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर हो गया plus A B, two A B, तो यहाँ पे plus two into A, A root A है two into root three into two, last में है फोर, दो का स्क्वायर यानी कि फोर। अब हम इसको क्या लिखेंगे देखिए, यहाँ पे एक चीज़ आप देखेंगे four minus two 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 जा फोर टू जा एट, एट अंडर रूट थ्री, ठीक है, दो दूनी का चार दूनी का आठ, आठ अंडर रूट थ्री हो गया माइनस में, प्लस यहाँ पे बारह प्लस बारह और प्लस दो दूनी का चार चार दूनी का आठ अंडर रूट थ्री, उसके बाद प्लस फोर। तो अब देखेंगे प्लस और ये माइनस दोनों कट जाएगा, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, बारह दूनी का चौबीस, चार छत्तीस, ठीक है, बारह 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 चौबीस, चौबीस से चार अट्ठाईस से चार बत्तीस, अंडर रूट थर्टी टू आ गया। अब क्या करेंगे हम, सी ए ले लेते हैं, सी ए का निकाल लेते हैं। सी ए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट ये क्या है, two minus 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 plus under root three का whole square plus two minus two minus two under root three का स्क्वायर। इसको आप तोड़ेंगे सेम उसी फॉर्मूला में हम भी तोड़ लेते हैं। तो क्या क्या होगा, देखिए यहाँ पे इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लेंगे तो फोर प्लस यहाँ हो जाएगा दो दूनी का चार, फोर अंडर रूट थ्री, यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस में टू रूट थ्री है ना, सॉरी टू होगा, मैंने मिस कर दिया था, तो यहाँ पे इसको गड़बड़ हो गया। यहाँ पे देखिए टू और रूट थ्री है तो यहाँ पे हो गया four square, four two square हो गया फोर, यहाँ पे हो गया टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू जा एट, यहाँ पे भी एट रूट थ्री हो जाएगा। कैसे होगा मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे टू इंटू ए, ए यानी कि टू, बी यानी कि टू रूट थ्री प्लस यहाँ पे टू रूट थ्री का क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर यानी कि फोर इंटू रूट थ्री का स्क्वायर यानी कि थ्री, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको हम बारह लिख लेते हैं, प्लस उसका बाद क्या होगा, टू का स्क्वायर यानी कि फोर माइनस में two into two root three into two, ठीक है, प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे बारह। क्लियर है। अब आप देखेंगे क्या मिलेगा हमें, four plus eight root three plus twelve plus four minus eight root three plus twelve, तो eight root three eight root three कल चला गया, यहाँ पे बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस, अट्ठाईस से चार बत्तीस, अंडर रूट बत्तीस मिला। तो आप देखिए कि ये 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 तीनों एक एक ही बराबर है, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, A B is equal to B C is equal to A C या सी ए, कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये तीनों एक दूसरे के बराबर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा, यही हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिए, this shows that the point A B C that is the given point are the vertices of the equilateral triangle. ठीक है, हिंदी वाले लिख लीजिएगा कि अतः ए बी और सी एक समबाहु त्रिभुज होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन में।
बारह नंबर क्वेश्चन में दिया let us show the that the point, point चार पॉइंट दिया हुआ है फॉर्म ए पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम बना रहा है कि नहीं वो हमें देखना है। तो पैरेललोग्राम बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, अगर हम पैरेललोग्राम देखते हैं तो पैरेललोग्राम का क्या होता है, आपस की आमने सामने की जो भुजाएँ होती हैं वो बराबर होती हैं। अगर पैरेललोग्राम अगर हमें देखना होता है तो पहले हम सबसे पहले पैरेललोग्राम बना लेते हैं। देखिए हमने एक पैरेललोग्राम बना लिया है, ठीक है। तो पैरेललोग्राम में क्या है कि ये जो भुजा है ये इस भुजा के बराबर होगी और ये जो भुजा है ये इस भुजा के बराबर होगा, ठीक है। और जो इसका विकर्ण होगा, विकर्ण जो होगा वो आपस में कभी भी समान नहीं होंगे। जो डायगोनल्स होते हैं वो कभी भी आपस में समान नहीं होंगे, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या कर लेते हैं, ए बी सी ले लेते हैं। यहाँ पे ए बी सी नहीं दिया है तो पहला जो पॉइंट दिया है let A is equal to minus seven comma two, B is equal to nineteen comma eight, C is equal to fifteen comma minus six and D is equal to, D is equal to क्या हो जाएगा, माइनस ग्यारह कॉमा माइनस बारह। अब हम क्या करते हैं, ए बी की लंबाई निकाल लेते हैं। सबसे, सबसे पहले इसका लंबाई निकालते हैं। जैसे देखिए हमारा ये पैरेललोग्राम हमने बनाया था ना, तो ये हमारा अगर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, तो सबसे पहले हम ए बी का निकालेंगे, फिर बी सी निकाल लेते हैं, सी डी निकाल लेते हैं, फिर ए डी या डी ए निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम ए बी की लंबाई निकाल लेते हैं, तो A B is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट फार्मूला हम सबको पता है, यहाँ पे हो जाएगा nineteen minus minus plus seven का स्क्वायर प्लस एट माइनस टू का square is equal to under root, यहाँ पे हो जाएगा देखिए उन्नीस सात पच्चीस, उन्नीस सात छब्बीस, छब्बीस का स्क्वायर प्लस, प्लस हो जाएगा आपका, हम्म, आठ में से दो गया यानी कि छः का स्क्वायर। तो यहाँ पे होगा छब्बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, छः छः का छत्तीस, छः दूनी के बारह और तीन पंद्रह, यहाँ पे बारह और पाँच, छः सात छः यानी कि six seven six, six seven six plus छः छः का छत्तीस अंडर रूट में। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए अब हम इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, छः दूनी का बारह, दो सात तीन दस ग्यारह, यहाँ से लेकर सात सौ बारह अंडर रूट में, ठीक है, इतना यूनिट हुआ। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का हम बी सी निकाल लेते हैं। बी सी, बी सी निकालेंगे तो बी सी क्या दे ये और ये, तो इसका हम फार्मूला जानते हैं डिस्टेंस का, तो इसको निकालेंगे तो यहाँ फिफ्टीन माइनस नाइनटीन का square plus minus six minus eight का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, माइनस फोर का स्क्वायर प्लस आठ छः चौदह माइनस माइनस प्लस चौदह का स्क्वायर, यहाँ पे चार माइनस चौदह का स्क्वायर, यहाँ चार चौके सोलह और चौदह का स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा, चौदह का स्क्वायर हो जाएगा यानी कि वन नाइन सिक्स हो जाएगा, ठीक है, चौदह का स्क्वायर वन नाइन सिक्स। अब हम क्या करते हैं, इसको जोड़ लेते हैं, जोड़ेंगे तो कितना होगा वन नाइन सिक्स प्लस सोलह यानी कि छः छः बारह दस ग्यारह एक हासिल दो सौ बारह, दो सौ बारह अंडर रूट में ये यूनिट हो गया। नेक्स्ट निकाल लेते हैं, सी डी का भी मान निकाल लेते हैं, सी डी का डिस्टेंस निकालते हैं। तो अंडर रूट यहाँ पे हो जाएगा माइनस ग्यारह माइनस पंद्रह का स्क्वायर प्लस माइनस बारह प्लस छः का स्क्वायर। यहाँ पे हम देखिए पंद्रह और पंद्रह और ग्यारह यानी कि माइनस छब्बीस का स्क्वायर, ठीक है, प्लस यहाँ पे हो जाएगा छः का माइनस छः का स्क्वायर अंडर रूट में। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, छब्बीस का हमने निकाला था तो छः सौ छिहत्तर आया था और छः का तो छत्तीस होता है, अंडर रूट यानी कि सात सौ बारह आ गया। अब क्या करेंगे, सी डी निकल गया, A B B C C D निकल गया। अब क्या करेंगे, डी ए का निकाल देंगे, तो डी ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, A B B C C D D A. तो हमने क्या लिया था, ये देखिए ए बी सी और डी, हम लोग ए डी या डी ए कुछ भी निकालेंगे, अंडर रूट क्या हो जाएगा, उसके बाद ए सी या बी डी निकालेंगे, ए सी और बी डी निकालेंगे तो हमारा विकर्ण की लंबाई हो जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, डी ए निकालते हैं, डी ए यानी कि माइनस ग्यारह प्लस सेवन का स्क्वायर और प्लस माइनस बारह हमने उल्टा कर दिया क्योंकि डी ए लिया है ना हमने, तो डी ए लिया है तो हम उधर से लेंगे। ऐसे इसको भी करेंगे तो सेम ही आंसर आना है, लेकिन फिर भी जो फार्मूला एक्स टू है माइनस एक्स वन है तो मैं एक्स टू ही लूँगा। तो यहाँ पे माइनस सेवन प्लस इलेवन, ठीक है, स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो जाएगा आपका two minus minus plus twelve का स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, ग्यारह में से सात गया, कितना बचा चार, चार का स्क्वायर यानी कि सोलह। अब यहाँ पे प्लस बारह दो चौ, बारह दो चौदह, चौदह का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स हमने निकाला है देखिए ऊपर में। तो यहाँ पे क्या हो गया under root two one two unit हो जाएगा। अब हम क्या देख रहे हैं, ये आस पास आमने सामने की जो भुजाएं हैं उसकी बराबर है, यानी कि डी ए ये हो गया और बी सी ये हो गया, ये दोनों आपस में बराबर है, ये और ये बराबर हो गया। अब विकर्ण की लंबाई देख लेंगे कि दोनों विकर्ण एक बराबर है या नहीं, वो भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे विकर्ण में क्या है, ए सी है, तो ए सी निकालेंगे। अब चलिए ए सी निकालते हैं, तो ए सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root minus eleven plus minus eleven नहीं है, ए सी ये और ये है ना, तो यहाँ पे होगा मेरा fifteen minus minus plus seven का स्क्वायर और plus minus six minus two का स्क्वायर। इसका क्या हो जाएगा, सत्रह और पाँच कितना हो गया बाईस, बाईस का स्क्वायर कितना हो जाएगा बाईस, बाईस का स्क्वायर हो जाएगा दो दूनी का चार, दो दूनी का चार, चार चार, ये फोर एट फोर हो जाएगा, फोर एट फोर प्लस इसका आठ, आठ आठ चौंसठ सिक्सटी फोर, ठीक है, अंडर रूट में। अब इसको हम जोड़ लेते हैं, फोर एट फोर और सिक्स फोर को जोड़ेंगे कितना आएगा चार चार आठ और आठ छः चौदह का चार हासिल एक, पाँच सौ अड़तालीस, five forty eight under root में यूनिट हो गया। इसको मिटा लेते हैं। एसी हो गया, अब एसी हमने निकाल लिया, बीडी निकालना है, बीडी, बीडी भी डिस्टेंस निकालेंगे, बीडी का डिस्टेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा देखिए बी और डी, बी और डी, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस इलेवन माइनस नाइनटीन का square plus minus twelve minus nine eight का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस इलेवन और नाइन नाइनटीन कितना हो जाएगा थर्टी हो जाएगा, माइनस थर्टी का स्क्वायर और इधर हो जाएगा ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस बीच में अंडर रूट हो गया। तो यहाँ पे तीस तिहाई तीन तिहाई नौ यानी कि नब्बे नौ सौ हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस दो दूनी का चार यानी कि चार सौ हो जाएगा, नौ चार तेरह सौ, तो यहाँ पे तेरह सौ अंडर रूट यूनिट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो विकर्ण है वो यानी कि डायगोनल्स भी हैं वो इक्वल नहीं है। तब हम क्या लिख सकते हैं इसको, यहाँ पे हम लिखेंगे A B C D, Hindi वाले लिख लीजिएगा, ए बी सी डी में इन, इन मिटा लेते हैं इसको। बाकी आपको तो पता चल ही गया है कि दो बराबर, दो दो आप दोनों आपस की जो भुजाएं हैं वो बराबर ही हैं इनके, और जो, आ, विकर्ण है यानी कि डायगोनल्स हैं वो दोनों के आपस में सेम नहीं है। ये तो आपने देख लिया है। तो हम English वाले के लिए पहले लिख लेते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, क्या लिखेंगे, हमारा A B is equal to, हमने निकाला था, क्या क्या निकाला था, हमने निकाला था A B is equal to C D and, B C is equal to D A, और डायगोनल, डायगोनल हो गया आपका A C not is equal to B D. Hence,
इसको दही कैसे बंद करें?
hence the point, that point shows, that points shows नहीं, that points are, are the vertices of a parallelo, parallelo, parallelogram. ठीक है, ये हमारा प्रूफ हो गया। हिंदी वाले क्या लिखिएगा आप लोग, हिंदी वाले लिखिएगा कि चतुर्भुज अतः ए बी सी डी एक समानांतर चतुर्भुज है, अतः, अतः A B C and D और डी, सॉरी हिंदी में है ना, और डी एक समानांतर चतुर्भुज है। ठीक है, क्लियर है। बारह नंबर क्वेश्चन। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं बा-, इसके बाद का आपको, आ, पढ़ाऊँगा। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को ना भूलें, और अपने क्लासमेट के साथ भी शेयर करें। ओके, चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं आपसे।